हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं हम से फ्रेंट्स हम यहां पर डिसकुशन कर रहे हैं पाइड आविस्ट्री होटी स्पोर्स इन इंडिया ओके और यह चार होटी स्पोर्स इंडिया में पाई जाते हैं नमबर वन वेस्टरन गार्ट नमबर टू हिमालियास नमबर थी इंडो बर्मा region and number four सुन्दर लेंड I hope कि आपको ये चारो का पहले से ही पता है अगर हम यहाँ पर बात करें western घाट की तो यहाँ पर किस तरह का एक environment पाई जा रहा है कौन से आपके forest पाई जा रहे हैं तो हम देखते हैं कि these hills are present along the western age okay western age में and penitular India since they are situated near the ocean they are likely to receive a good amount of rainfall और यहाँ पर अच्छा good rainfall देखने को मिर रहा है most of the deciduous यहाँ पर deciduous हैं as well as rainforest rainforest भी हैं and are present in these region around 77% of amphibians देखने को मिलते हैं 72% यहाँ पर रेप्टाइल्स हैं और फांड यहाँ नोट बीश्पोर्टेड और लबेदेटेटी लेस्पिन और एस्पोर्टेटी प्रेशन यहाँ खर स्थान चरुपर URL land bridge which has a width of nearly 140 km नेक्स्ट अगर हम हिमालिया की बात करें तो वहाँ पर हमें देखने को मिलेगा इस रिजन कंप्राइज ऑफ भूतान नोर्डेस्ट इंडिया सादर्न सेंट्रल इस्टर्न नेपल यह सभी महाँ पर देखने को मिलें इस हिमालियन मांटेंस आर दा हाइस्ट इंडवर्ड ओके तो हाइस्ट इन दा वर्ल इंडवर्ड इन्कूलूदिक मांट आवरेस्ट आंड के तू देखने को मिलता है हिमालियास में जो होट इस पोर्स हैं ओके some of the major river in the world originate from the Himalayas the Himalayas comprise of more than 100 amounts beyond 7200 meters हमें ये देखने को मिलती है थर्ड आपका होता है इंडो बर्मा रीजिन उसमें हमें क्या वो कहां पे देखने को मिल रहा है बर्म नर्थन एस्ट तो जाओ ऑफ बर्म बर्म पुत्रा रिवर मनमर और चाईन युन प्रोविंस सर्दन पर्ट लो प्यूपिल्स डूमेंस डूम डेमोक्रेटिव रिपब्लिक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक वें वेंटनम और कंबोडिया थाइलेंड इनमें ये देखने को मिलता है इट इस इस्प्रेड ओवर डिस्टेंस ओफ टू मिलियन स्क्वेर किलोमेटर नेक्स्ट आपका सर्दन सुन्दर लैंड है ओके और महां पर जिस तरह का रिजन पाय जा रहा है उसमें आएगा साउथ इस्टेसिया इंकलूड थाइलेंड सिंगापूर इंडोनेसिया ब्रुनाई मलेसिया निकोबार आइसलेंड रिप्रेजेंट इन इंडिया निकोबार आइसलेंड रिप्रेजेंट इन इंडिया इस आइसलेंड वर डिकलेड एस दा वल्ड बायोस्फियर इसर इन दोजार तेरा बाई युनाइटेड नेशन तो यह जो आइसलेंड है वो डिक्लेयर हुआ है वर्ल्ड बायोस्फियर रिजर्व इन 2013 यह आप याद रखना उसके बाद में महाँ पे किस तरह का और यह पाए जा रहा है इस आइसलेंड है रिच तर्स्टियल अस वेल अस मेराइन मेराइन एको सिस्टम देखने को मिलेगा इंकलूदिंग मैंग्रू और सीग्रास बीड्स और कोरल लीव इस सच आज डोल्फीन वेल टर्टल्स क्रोकोडाइल फिसेज प्रोंस लोबिस्टर्स और सीड शेल्स पंप्राइज दर मैराइन बायो डाइवस्टी इन केस दम मैराइन रिसोर्सेज और ओवर यूज ओके तो उनका ओवर यूज होने की वजा से क्या होगा कि इत एक एन पोजे सीरियस थ्रेट तो बायो यह वीडियो अच्छी लगी हो अगर अच्छी लगया तो प्लीज केमेंट चेर और सब्सक्राइब लाओ एंड हमेशा याद रखना कि इंडिया के अंदर कॉंसे होट स्पोर्स पाई जा रहे हैं वेस्टन घाट हिमालिया इंडो बर्मा रिजन और सुन्दर लेंड थैंक